मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel. Manohar bus stand पे खड़े बस के आने का वेट कर रहा था। थोड़ी ही देर में बस आ रही थी कि बस स्टैंड से जरा पहले बस रुक गई। मनोहर को किसी की हल्की सी झलक दिखी, जिसे देखकर जैसे उसका दिल बैठ सा गया। साँसें थम सी गईं और उसकी रूह जम सी गई। तभी अतुल ने कहा, हे, क्या हुआ मनोहर? मनोहर कुछ बोला ही नहीं। मनोहर और अतुल हर रोज की तरह घर जाने के लिए बस स्टैंड पे खड़े थे। दोनों रूममेट्स थे और बस फाइनली बस स्टैंड पे आके रुकी। पूरे रास्ते आज मनोहर किसी ख्याल में खोया सा था। ऐसा लग रहा था कि कोई उसे रह रह के याद आ रहा है, जिसे उसने ना जाने कब से भुला सा दिया था या भूलने की कोशिश की हुई थी। आज मनोहर बहुत ही बेचैन सा था। उसकी लंबी लंबी सांसों से अतुल को समझ में आ रहा था कि कुछ तो गड़बड़ है, पर क्या? वो पूछना तो चाह रहा था, पर पूछ नहीं पा रहा था। शायद उसे झिझक हो रही थी। फिर भी उसने मनोहर से पूछ ही लिया कि क्या हुआ भाई, इतने बेचैन क्यों दिखाई दे रहे हो? सब ठीक तो है ना? मनोहर उसकी तरफ देखता रहा, देखता रहा और बस देखता रहा। फिर से एक बार अतुल ने पूछा, घर में सब ठीक तो है ना? मनोहर ने कहा, सब ठीक है, और चुप हो गया। अतुल को आज मनोहर अलग सा लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो उसे जानता ही नहीं, क्योंकि मनोहर चुप रहने वाले लोगों में से नहीं था। घर पे पहुंचे अभी भी अतुल को समझ में नहीं आ रहा था कि वो मनोहर से क्या बोले, क्योंकि मनोहर रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहा था। मनोहर तो अपने दिल की बात कहना ही नहीं चाह रहा था। वैसे तो दोनों रूममेट्स थे, पर दोनों की दोस्ती बहुत ही गहरी थी। इतनी गहरी कि कभी-कभी ऑफिस में लोगों को डाउट आता था कि कहीं दोनों कपल तो नहीं हैं, और इस बात पे उन दोनों का मजाक भी बहुत उड़ाया जाता था। पर दोनों हमेशा हंस के टाल देते थे, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं था दोनों के बीच। वो सिर्फ अच्छे दोस्त थे।
अतुल सब्जी बनाने की तैयारी में लगा हुआ था और मनोहर अपने ख्यालों में खोया रसोई में रोटियां सेकने की जगह उन्हें जला रहा था। जब अतुल को बार बार रोटी जलने की महक सी लगी तो उसने किचन में जाके देखा और मनोहर को रोका और उसे किचन से हटाया। फिर वो सारी सब्जी उठा के किचन में लाया हॉल से और यहाँ पे आके कट करना शुरू किया उसने। उसने मनोहर से कहा, कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त तुम्हें आज काम करने की, मैं कर लूँगा। मनोहर उलझा हुआ था अपने ख्यालों में। वो बाहर आके बैठ गया, हाथ में फ़ोन, पर दिमाग अभी भी कहीं खोया था। वो सोच में था कि आज उसने जिसको बस से उतरते हुए देखा, कहीं वो वो तो नहीं। ऐसा कैसे हो सकता है, वो तो सालों पहले। क्या सोच रहे हो यार, अब बता भी दो, अतुल ने मनोहर की पीठ पे धौंक देते हुए कहा। मनोहर बोला, क्या ही सोचूंगा यार, कुछ है ही नहीं सोचने को अब। तुम बताओ, सब्जी बना ली क्या? अतुल बोला, बनने रख दी है, बस कुकर में सीटी आने की देर है। अब चलो सच सच बताओ क्या बात है, अतुल ने जोर देते हुए कहा। तुम मुझसे वैसे तो कुछ भी नहीं छुपाते हो, पर आज क्या है जिसे कहने में इतनी तकलीफ हो रही है? अभी भी मनोहर चुप ही था। अतुल ने गुस्से में जाते हुए उससे कहा, पड़े रहो ऐसे, देखते हैं क्या होता है ऐसे पड़े रहने से। मनोहर जिसके भी ख्याल में था वो जानता था कि ये सब सोचना उसकी बेवकूफ़ी है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता। जो इंसान जा चुका है वो वापस नहीं आ सकता दोबारा। जैसे तैसे उसने खुद को संभाला। अतुल ने खाना लगाया और दोनों ने एक साथ खाया। फिर मनोहर ने बर्तन किए और दोनों सोने को गए। सुबह दोनों जल्दी जल्दी सारे काम करके ऑफिस के लिए तैयार हुए। मनोहर ने कल के बारे में सोचना बंद कर दिया था। वो अपने दिमाग को पूरी तरह से रोक देना चाहता था ताकि वो अपने आज पर फोकस कर सके। वो दोनों बस स्टैंड पे खड़े थे, इस बार ऑफिस जाने के लिए। थोड़ी ही देर में बस आ गई और मनोहर और अतुल दोनों चढ़ गए। उन्होंने जैसे तैसे बस में जगह ढूंढी और वहां जाकर खड़े हो गए। आज बस खचाखच भरी हुई थी। अतुल बोला, मैंने कहा था ना आज ट्रेन से चलते हैं, पर तू है कि सुनता ही नहीं। हर रोज़ बस बस से ही ट्रैवल करना रहता है तुझे, और करवाता भी है। मनोहर बोला, बस का जो मज़ा है वो कहीं और नहीं दोस्त।
बस अगले स्टॉप पे रुकी। कुछ सवारियां उतरी तो कुछ चढ़ी। अचानक फिर से मनोहर सन्नाटे में आ गया। अतुल ने देखा तो मनोहर भीड़ में किसी को घूर रहा था। अतुल ने मनोहर को हिलाया और कहा, पागल हो गए हो क्या? क्यों किसी को घूर रहे हो? मनोहर आगे बढ़ा और सीधे उस लड़के के पास जाकर खड़ा हो गया जिसे वो घूर रहा था। मनोहर को अपनी आंखों पे विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर कैसे ये हो सकता है। वो अपनी आंखों को मसल मसल के देख रहा था कि कहीं ये उसका सपना तो नहीं। और फिर उसने उस लड़के को छुआ। वो लड़का बोला, क्या हुआ भाई, क्या उतरना है आपको? मनोहर चुप था। वो वापस अपनी जगह पे आके खड़ा हो गया और बोला खुद से, ऐसा कैसे हो सकता है, समझ नहीं आता। अतुल ने पूछा, क्या कैसे, क्या समझ नहीं आ रहा? बताने का कष्ट करोगे थोड़ा तो मैं भी समझूं और शायद तुम्हें समझा सकूं। कौन है वैसे वो लड़का, बताओ जरा। मनोहर बोला, तुम्हें याद है मैंने तुम्हें अपने पहले प्यार के बारे में बताया था, देवांश। ये बिल्कुल देवांश के जैसे दिखता है, सेम शक्ल, बस बॉडी थोड़ी अलग है। अतुल बोला, क्या सच में? कहीं ये वही तो नहीं? मनोहर बोला, नहीं यार, ऐसा कैसे हो सकता है, वो नहीं हो सकता। मैं जानता हूं उसको अभी भी, भले वो आज साथ में नहीं, पर वो मेरे दिल में हमेशा के लिए है। मनोहर ने अतुल को फोटो दिखाई और अतुल बोला, हाँ यार, बात तो सही कह रहे हो, दिखता तो बिल्कुल उसके जैसा है। वो लड़का अगले बस स्टॉप पे उतर गया और मनोहर भी उसके पीछे पीछे उतर गया। उस लड़के को जरा भी भनक नहीं थी कि मनोहर और अतुल उसका पीछा कर रहे हैं। वो तो बस चलता जा रहा था, कानों में ईयरफोन डाल के मस्त गाने सुनते हुए। अचानक वो रुका और उसने पीछे मुड़ के देखा। शायद उसे शक हो गया था कि उसका पीछा किया जा रहा है। वो जल्दी से अगली गली में मुड़ा और एक घर में चला गया। मनोहर और अतुल उसे ढूंढते ही रह गए। अतुल मनोहर से बोला, भाई बस कर, ऑफिस चल, हम पहले ही बहुत लेट हो चुके हैं, ऐसा ना हो आशिकी के चक्कर में नौकरी भी जाए। मनोहर थोड़ा सा खुश था और थोड़ा दुखी भी। काफ़ी कंफ्यूजिंग सी फीलिंग्स थी उसके अंदर।
उन्होंने ऑनलाइन ऑटो बुक किया और ऑफिस पहुंचे। टीम लीडर मिलिंद गुस्से में तन फनाया हुआ था दोनों पर, पर जैसे ही उसने अतुल को देखा वो शांत हो गया और बोला, अरे रे, क्या हुआ, कैसे हुआ, सब ठीक है ना? अतुल के सर पे पट्टी बंधी हुई थी। मनोहर बोला, आज ये बस से फिसल गया, भीड़ बहुत ज़्यादा थी, गिर गया, इसके सर पे चोट लग गई, इसीलिए हमें देर हो गई। जबकि असल में ऐसा कुछ नहीं हुआ था, बस ऑफिस में कोई इशू ना हो इसलिए दोनों ने यह प्लान बनाया और फिर इसको एग्जीक्यूट कर दिया। मैनेजर के ठंडा होते ही दोनों एक दूसरे को देख के हंसने लगे, जैसे दोनों ने बहुत बड़ा किला फतेह कर लिया हो। अब हर रोज़ दोनों उस लड़के का पीछा करते थे। वो लड़का भी ये समझ चुका था और एक दिन पीछा करते करते दोनों उसके कॉलेज तक पहुंच गए। वहाँ पे मनोहर को पता चला कि वो एक स्पोर्ट्स प्लेयर है और उसे हॉकी खेलना पसंद है। एक दिन मनोहर ने ऑफिस से यूं ही छुट्टी ले ली उसका पीछा करने के लिए। मनोहर पूरा दिन उसका पीछा करता रहा और जैसे ही वो ऑटो में बैठा, तुरंत मनोहर भी जाके ऑटो में बैठ गया। दोनों एक दूसरे से बिल्कुल बात नहीं कर रहे थे, एकदम खामोशी छाई हुई थी। फिर उस लड़के ने मनोहर से बोला, एक बात पूछूं आपसे? मनोहर बोला, हाँ पूछो। वो बोला, आप मेरा पीछा क्यों कर रहे हो इतने दिनों से? मनोहर सकपका गया, जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। वो बोला, नहीं तो मैं तो पीछा नहीं कर रहा, वो तो इत्तेफाक से दिन में दो तीन बार। वो लड़का बोला, इत्तेफाक से? इत्तेफाक दिन में दो तीन बार नहीं होता दोस्त। किसको बना रहे हो, मुझे या खुद को? सीधे बोलो, चाहिए क्या? गे हो क्या? मुझे पेलना चाहते हो तो बोलो। मनोहर बोला, यार कैसी बातें कर रहे हो, हाँ मैं गे हूँ, पर तुम्हारे बारे में कभी गलत नहीं सोचता। तुम तो मेरे मेरे क्या, बोलो, बात पूरी करो। वो लड़का बोला। मनोहर ने फ़ोन निकाला और जल्दी जल्दी में उसे अपने एक्स की फ़ोटो दिखाई, जिसे देख वो लड़का शॉक्ड हो गया, क्योंकि दोनों हम शक्ल थे। वो बोला, ये तो मैं हूँ। मनोहर बोला, ये तुम नहीं, मेरा देवांश है, ये मेरा बॉयफ्रेंड था। वो लड़का बोला, था मतलब अब रिलेशनशिप ख़त्म? मनोहर बोला, गॉड ने छीन लिया, उसे कैंसर हो गया था।
इस लड़के ने सहानुभूति दिखाई और मनोहर के कंधे पे हाथ रखा और कहा, होनी को कोई नहीं बदल सकता, पर आपको आगे बढ़ना चाहिए। और हाँ, एक बात और, मैं आपका बॉयफ्रेंड नहीं हूँ और ना ही मैं गे हूँ। मनोहर ने उससे उसका नाम पूछा तो उसने उसका नाम शिव बताया। उसके बाद से मनोहर शिव अक्सर मिलते रहे, अच्छे दोस्त बने, पर सिर्फ दोस्त तक ही सीमित रहे। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और प्लीज़ शेयर करो यार, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो।